तो compare कर लेते हैं तो हमें मिलेगा x cube का coefficient a x cube का coefficient 1 a equal to 1 मिल गया power 2 अलग compare करें तो b minus 2a b minus 2a x square का coefficient x square का coefficient minus का 3 equate कर दिया दोनों तरफ से x square का coefficient equate कर दिया implies that a के वेलू 1 पुट कर दो b minus a के वेलू 1 पुट करा तो minus का 2 equal to minus 3 implies that अब minus 2 right side में जायगा तो plus का 2 हो जायगा तो b equal to 2 minus 3 implies that b equal to minus 1 अब पार 1 वाला compare करते हैं x का coefficient c minus 2 b है इस तरफ x का coefficient है 3 value पुट करते हैं b है minus 1 तो c into minus 2 b की वेलू minus 1 to 3 c minus 2 into minus 1 plus का 2 equal to 3 2 जाके right में minus हो जायगा c आगया 1 अब constant की टरम compare करते हैं minus का 2 c equal to इस तरफ है minus का 2 constant दोना दरफ से minus का sign cancel हो जायगा c equal to आ जायगा 1 अच्छा अब ये करने की जरूरत थी नहीं क्योंकि a b c already आ चुके हैं तो ये वाला करने की जरूरत नहीं थी ये c equal to यहीं से आ चुकी है तो जो आ चुके हैं उन्हें box में बंद कर देते हैं अब जी एक्स जो हमने एजूम करा था उसमें value पूट कर देते हैं जी एक्स हमने एजूम करा था a x square plus b x plus c value पूट कर दें अगर हम तो gx आ जाएगा बेटा a की value 1 है तो x square b कितना है minus 1 तो minus का x c है 1 तो यह plus का 1 तो यह हमारा final answer आ गया है gx जो की हमें find out करना था और यह हमने किस method से किया है बच्छो division algorithm से किया है अब method 2 देख लेते हैं लॉंग डिवीजन से method 2 लॉंग डिवीजन अब जैसे कि हमने बताया था बेटा लास्ट वाले को देखें अगरों फिर से तो हमने कहा था बेटा कि यहां तक का portion common है यहां के बाद कोई सा भी आप एक method ले सकते हो तो method 2 में देखिए बेटा यह equal to है gx into x minus 2 तो gx की value क्या होगी यह x minus 2 कहां चला जाएगा यहां पर नीचे division में तो हम क्या करेंगे gx की value कैसे मिलेगी इस पूरे polynomial को divide कर दें किस से x minus 2 polynomial से long division से तो हमें क्या मिल जाएगा gx gx क्या होगी यह पूरा polynomial upon यह वाला polynomial x minus 2 ठीक है तो इस 3 degree polynomial को x minus 2 से हम क्या कर देंगे long division से divide कर लेते हैं तो note down कर लेते हैं यहां पर आ जाएगा x cube minus 3 x square plus 3 x minus 2 इसे हम divide कर लेंगे x minus 2 से जो हमने अभी भी discuss कर रहा था तो division का तरीका पता है सबको highest power वाले term को highest power वाले से divide करेंगे तो x cube अपान x कितनी बाहर जाएगा x square x into x square x की power 3 minus 2 into x square minus का 2 x square अब आपको पता है कि हम sine change करेंगे और उसे in circle करेंगे तो यह हो गया बेटा minus और इसका sine change होकर क्यों हो गया प्लस अब यह plus का x की minus का x की अपती दोनों cancel अब like term को add और subtract करेंगे तो minus का 3 x square अब यह plus का 2 x square हो चुका है तो बचा कितना minus का x square बाकी को add notation note कर लेंगे और की decreasing order में plus 3 x minus 2 अब highest power वाला जो minus x square है highest power वाला x divided करें minus x square अपन x कितना हैगा minus का x minus का x x into minus x minus का x square x minus 2 into x plus का 2 x sine change और in circle करेंगे तो यह plus में और यह minus यह cancel होगी है बेटा अब आप देखो 3 x अई माइनस का 2 x तो बचा कितना किवेल x और minus 2 दोनों की power अभी equal है तो भी division जा सकता है x upon x कितना होगा highest power वाले को highest power वाला से divide करें तो वन टाइमस जाएगा तो प्लस वन x की value मिल गई हमें कितनी x square minus x plus 1 और यह हमारा final answer है अब आप देख पार होगे कि method 2 यहाँ पर ज़्यदा simple है long division से यह आट कर रहा है तो उनको ज़्यदा simple लग रहा होगा तो इससे हम prefer करेंगे यहां पर इस question में इसे हम prefer करेंगे method 2 को prefer करेंगे यह preferable है यहां पर कि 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 झाल झाल